Hello everyone, welcome back to sscmathon. Geometry का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है। कब आया था SSC CGL TR 2 2017 में पूछे गए थे। If O is the orthocentre of the triangle ABC and BOC is 100 degree then the measure of BAC। देखो एक चीज़, orthocentre मतलब क्या होता है, जहाँ पे परपेंडिकुलर्स मेट करता है, ठीक है। तो हमने कर लिया, तो यहाँ से क्या आ गया, एक ट्रायंगल बना लिए ABC, तो ABC एक ट्रायंगल बना लिए, तो O is the orthocentre, तो यहाँ से परपेंडिकुलर खींचो, अच्छा यहाँ से परपेंडिकुलर खींचो, अब B D C A C E कर लो, ठीक है, B D and C E कर लो, खत्म कहानी। तो O is the orthocentre. तो इस एंगल को BOC के वैल्यू आपको दिया हुआ है 100 डिग्री, ठीक है, 100 डिग्री दिया हुआ है। तो then the measure of BAC, तो BAC के मेजर क्या हो जाता है, देखो BOC के वैल्यू होता है BOC बराबर क्या होता है 180 डिग्री माइनस थीटा होता है, या फिर 180 डिग्री माइनस एंगल A होता है। तो यहाँ से एंगल A बराबर 180 माइनस क्या हो जाएगा, माइनस एंगल BOC हो जाएगा, तो 100 डिग्री तो बराबर 80 degree is the correct answer, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होते हैं। अभी आप सोचोगे सही से बताओ कैसे होता है, देखो ध्यान से, हम लोग ये दो तीन तरीका निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ से बी एंगल ले रहे हो तो ये सी है, ये 90 है, तो ये कितना हो जाएगा 90 माइनस सी, और ये कितना हो जाएगा छोटो वाला, सिमिलरली ये कितना है 90 है, तो ये एंगल बी एंगल है और ये छोटू वाला एंगल कितना आ जाएगा 90 माइनस सी, 90 माइनस बी। तो यहाँ से निकालो 100 degree plus 90 degree plus 90 degree minus angle C minus angle B बराबर कितना होता है 180 डिग्री। एक ट्रायंगल का तीनों कोनों का सम कितना होता है 180 डिग्री होता है। तो इसी तरीके से अगर निकालोगे तो नौ नौ अस्सी कट गया 180, तो angle C plus angle B बराबर 100 डिग्री। अब एक ट्रायंगल में दोनों कोनों का वैल्यू 100 डिग्री मिल गया तो ये कितना आ जाएगा, ये 80 आना अनिवार्य है। तो खत्म कहानी, option number 3 is the correct answer. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.